Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए, मैं आज आपके साथ कुछ ऐसे जो है Fruit plant शेयर कर रही हूँ जिन्हें आप गमले में ग्रो कर सकते हैं। देखिए, पहले ऐसा था कि गमले में प्लांट को ग्रो करना एक बहुत असंभव सी बात थी, मोस्टली Fruit plant. लेकिन आजकल ऐसी वैरायटीज़ हैं और ग्राफ्टेड प्लांट जो आते हैं, पहले अक्सर होता था कि ज़मीन पर भी जो है सीड से प्लांट लगाया जाता है और सात से आठ साल तक इंतज़ार करना पड़ता था फल लेने के लिए। लेकिन अब आजकल आप एक बार ग्राफ्टेड Fruit plant लगाइए और आप गमले में एक साल में ही फ्रूट्स ले सकते हैं। इस तरीके की बहुत सारी वैरायटीज़ आ गई है। मेरे पास ऑलरेडी थर्टी फोर जो है Fruit plant है, तो मैं आज आपके साथ एक एक करके शेयर करूंगी कि कौन-कौन से Fruit plant है। मैक्सिमम आप जो है गमले में सभी तरह के Fruit plant आजकल ग्रो कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते। तो वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए, सबसे पहले तो मैंने आपको बहुत बार दिखाया, ये मेरा एम जो है मैंगो का प्लांट है। ऑल टाइम की वैरायटी काफ़ी अच्छी होती है और इसे आप गमले में ग्रो कर सकते हैं। इस तरीके से देखिए, ये एक बिग कंटेनर में, हाँ इतना ज़रूर है कि कुछ चीज़ें मैंने अभी वीडियो में शेयर की थी कि उनका ध्यान आप ज़रूर रखें। बिग कंटेनर को बिग रखें, साइज़ को बड़ा रखें, वेल ड्रेन सॉइल रखें, इन थोड़ी-थोड़ी चीज़ों का प्रॉपर सनलाइट का ध्यान रखें। मैक्सिमम Fruit plant को आप ग्रो कर सकते हैं। मेन है आप सनलाइट का बहुत ध्यान रखें। अगर आपके पास सनलाइट आती है पाँच से छः घंटे तो आप सभी Fruit plant को गमले में ग्रो कर सकते हैं। बट आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो भी Fruit plant आप ले रहे हैं वो इस तरीके से ग्राफ्टेड हो या एयर लेयरिंग से रेडी हो। तो देखिए, मैंगो का मैंने अभी रिसेंटली वीडियो भी शेयर किया था कि दशहरी आम लगे हुए हैं और उनका भी वीडियो शेयर किया। ऐसा नहीं है, कई लोगों ने पूछा था कि वो मेरे आम कब से लग रहे हैं। देखिए, जिस साल से मैंने पेड़ लगाया था आम का, छः साल पहले, तभी से कंटिन्यूस फ्रूटिंग वो उसमें हो रही है और पंद्रह से बीस जो है आम उसमें हर साल लगते हैं। इस बार थोड़ी सी उसमें फ्रूटिंग कम हुई थी, उसका कुछ रीज़न था कि ओले गिरे थे तो काफ़ी फ्लावरिंग को नुकसान हुआ और मैं कुछ बीमार रही थी, इस वजह से मैं थोड़ा ध्यान नहीं दे पाई। तो ये कुछ कुछ रीजंस हो जाते हैं कि कभी-कभी ऐसा होता है, वरना आप गमले में भी बहुत अच्छी, देखिए आप छोटी फैमिली है तो अपनी फैमिली की रिक्वायरमेंट को पूरा कर पाते हैं। आम की जो वैरायटी है, गमले में आम्रपाली लगा सकते हैं, दशहरी लगा सकते हैं, ऑल टाइम मैंगो वैरायटी लगा सकते हैं। बहुत सारी वैरायटी है जिन्हें मैंने शेयर किया हुआ है। आप उनमें जो भी गमले के लिए बेस्ट है आप उनको लगाइए, जो आपकी नर्सरी में अच्छे से मिल जाए। बस प्लांट जो भी आप ले रहे हैं वो हेल्दी सिलेक्शन करें। ऐसा नहीं कि कोई भी प्लांट आप गए और आपने ले लिया। आप जहाँ से भी आपको सूटेबल लगे आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं या आप लोकल नर्सरी से जाके अपने प्लांट्स को लीजिए, आपको काफ़ी अच्छा वहाँ पर प्लांट्स मिल जाएंगे। बारिश का सीज़न है तो मोस्टली नर्सरियों में Fruit plant आ जाते हैं, तो आप अपने मनपसंद का Fruit plant का सिलेक्शन कर सकते हैं। देखिए, ये जो है ग्रेप वाइन, देखिए मेरी कितनी ज़बरदस्त हो गई है और मैंने कटिंग से जो ग्रो की थी इसका वीडियो शेयर किया था। और देखिए इसका जो दूसरा है, इस तरीके से देखिए ये भी कंटेनर में लगी हुई है। और इसका जो मदर प्लांट है ये देखिए, इस पर से मोस्टली अब हार्वेस्टिंग, देखिए मैं फ्रूट्स तो आपको नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि देखिए मैंगो की मेरी दशहरे की भी मैंने जो फ्रूट है वो हार्वेस्ट कर लिए हैं और ग्रेप्स के भी हार्वेस्टिंग हो गई। हालाँकि कुछ ग्रेप्स अभी मैंने थोड़े छोड़े हुए हैं क्योंकि अक्सर यहाँ पर बर्ड्स आती हैं और वो इन ग्रेप्स को खाती हैं, तो उनके लिए जो है मैंने कुछ ग्रेप्स छोड़े हुए हैं। हालाँकि सूख गए हैं, देखिए अभी काफ़ी सारे, ये देखिए लगे हुए हैं इसके अंदर। ये ये कुछ ही मैंने बर्ड्स के लिए छोड़ दिए हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये जो है सीडलेस लेमन का प्लांट है, उसे भी आप गमले में बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। जिस लेमन की वैरायटी है मोस्टली अच्छे से गमले में लग जाती हैं। आप अपनी पसंद का प्लांट गमले में लेकर आइए और आप इसे गमले में लगाइए। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप सीडलेस लेमन को भी गमले में ग्रो कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा ऑरेंज का प्लांट है और गमले में लगा हुआ है। इस तरीके से देखिए ये कंटेनर है। एक्चुअल में मेरे pot जो हैं बहुत पास-पास रखे हुए हैं, तो मुझे थोड़ा सा शो करने में भी मैं बहुत अच्छे से नहीं दिखा पाती हूँ। तो देखिए अभी जब इसमें मेरे पहली बार जब फ्लावरिंग हुई थी फेबररी में, इसमें मार्च में फ्लावरिंग हुई थी बहुत अच्छी, उस समय मैंने आपके साथ शेयर किया था। बहुत ज़्यादा दिल्ली में ओले गिरे थे तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। ये इस पर जो है दूसरी फ्लावरिंग आई है, तो ये अभी कुछ इसलिए इस बार जो फ्रूट्स थोड़े से कम बनेंगे। पिछली बार आप वीडियो देखिए बहुत ज़बरदस्त, इस समय तो मैं हार्वेस्टिंग भी कर चुकी थी, बट ये दोबारा इसके अंदर जो है फ्रूटिंग स्टार्ट हुई है। फलों का अब साइज़ देखिए काफ़ी बड़े ऑरेंजेस लगते हैं, यानी कि मेरा आप पुराना वीडियो देखिए उसमें जो साइज़ है ऑरेंज का वो आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप गमले में लगाएंगे तो आपको साइज़ अच्छा नहीं मिलेगा। और फ्रेंड्स ये जो है हमारा प्लांट होता है, ये चाइनीज़ ऑरेंज का प्लांट है और काफ़ी अच्छी इसमें साल भर इसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग जो है चलती रहती है। इसके अंदर देखिए अभी दोबारा से फ्लावरिंग हुई थी और छोटे-छोटे इसमें फ्रूट्स बने हैं। ये देखिए इस तरीके से इसमें छोटे-छोटे जो है अभी फ्लावरिंग हुई थी तो फ्रूट्स बनने इसके अंदर स्टार्ट हुए हैं। और देखिए ये जो है लेमन है और गमले में नींबू का पेड़ जो है बहुत आसानी से लग जाता है। इसे भी आप गमले में ग्रो कर सकते हैं, आपको इसका बहुत जो है बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। मेरे यहाँ पर चार से पाँच साल हो गए इस प्लांट को और ये बहुत अच्छी जो है फ्रूटिंग करता है। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो है मेरा स्टार फ्रूट का प्लांट है और एक साल की इसकी ग्रोथ देखिए और इसमें जो है फ्रूटिंग भी हो चुकी है, ऐसा नहीं कि इसके अंदर फ्रूटिंग नहीं हुई है। और उसके बाद आप देखिए इसमें बम्पर फ्लावरिंग हो रही है। इसका कैसे देखभाल की जाती है, किस तरीके से इसे फर्टिलाइज़र दिए जाते हैं, सभी वीडियो मैंने शेयर किए हुए हैं। एक बार मैं फिर से अलग से एक वीडियो बनाऊंगी कि Fruit plant के लिए किस तरीके से फर्टिलाइज़र बनाए जाते हैं, रेडी किए जाते हैं, तो वो वीडियो भी मैं आपके साथ जल्द शेयर करूंगी। अब आप इसकी देखिए फ्लावरिंग देखिए कितनी ज़बरदस्त इसके अंदर फ्लावरिंग हो रही है। ये प्लांट ऐसा है जो पूरे साल जो है आपको फ्लावरिंग करता रहता है, फ्रूटिंग करता है, एक विंटर को छोड़ के। तो इसमें फल हमेशा लगते रहते हैं। किसी ने का पूछा था कि ये खट्टा होता है, तो देखिए खट्टा होता है। और साथ में आजकल इसकी एक नई जो वैरायटी आती है, मीठी वैरायटी भी आती है, तो आप सिलेक्शन कर सकते हैं कि आपको खट्टी वैरायटी चाहिए या मीठी। जो भी मैंने वीडियो शेयर किए हुए उन स्पीशीज़ के बारे में, खट्टी और मीठी दोनों कौन सी वैरायटी हैं, तो आप उसे अपनी पसंद का गमले में लगा सकते हैं। ये गमले में जो है इस तरीके से कंटेनर का आप साइज़ थोड़ा अच्छा रखिए, बहुत अच्छे से जो है कंटेनर में लगने वाला Fruit plant है।
देखिए फ्रेंड्स, ये जो है अनार है और साइज़ देखिए अब बड़ा होने लग गया है अनार का। और अभी कुछ टाइम, अभी तो हार्वेस्टिंग में थोड़ा टाइम है इसके, पर जो अनार का प्लांट है वो भी गमले में बहुत बहुत आसानी से लग जाता है। इस बरसात में जो है आप गमले में अनार का पेड़ भी लगाइए, बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। अच्छी क्वालिटी का लगाइए, भगवा लगाइए, गणेश लगाइए, सुपर भगवा लगाइए। जब अच्छी वैरायटी आप लेंगे तो आपको फल भी अच्छे मिलेंगे। देखिए वैरायटी का बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, अगर आप अच्छी वैरायटी का सिलेक्शन करते हैं तो आपको फल भी ज़्यादा मिलेंगे और साथ ही उनकी जो जैसे कि अनार है उसका दाना सॉफ्ट होगा और मीठा होगा। अगर आपने ऐसे ही अगर कोई प्लांट लगा दिया है तो वो उसकी मिठास इतनी अच्छी नहीं होती है। किसी ने पूछा भी था कि अगर उनके अनार में फल मीठे नहीं हो रहे तो आप एप्सम साल्ट का यूज़ कर सकते हैं, उससे फलों की मिठास थोड़ी बढ़ जाती है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो है मेरा किन्नू का प्लांट है और मैंने मार्च के मंथ में इसे ग्रो किया था। अब आप इसकी थोड़ा गर्मियों में थोड़ा सा, क्योंकि मैंने नया नया प्लांट लगाया था तो देखिए अब इसकी हेल्थ काफ़ी अच्छी हो गई है और इसे भी आप गमले में ग्रो कर सकते हैं। आप कीनू भी ग्रो कर सकते हैं, माल्टा को भी ग्रो कर सकते हैं। ऑरेंज का प्लांट देखिए मेरे पास है, उसमें फ्रूटिंग हो रही है। ये मैंने अभी जो है काफ़ी लेट प्लांट लगाए थे, तो अभी इनमें मेरे फ्रूटिंग स्टार्ट नहीं हुई क्योंकि दो से तीन, क्योंकि टाइमिंग होती है देखिए फ्रूटिंग की, तो ये अभी अच्छे से अपनी ग्रोथ करेगा और उसके बाद इसमें हम इसको, मैं इसका शेयर करूंगी कि किस तरीके से इसमें फ्रूटिंग हो रही है। तो प्लांट ने देखिए काफ़ी अच्छी जो है अपनी ग्रोथ कर ली है और इस तरीके से बिग कंटेनर में जितने भी मैं आपको Fruit plant शेयर कर रही हूँ इसी तरीके के देखिए कंटेनर में लगे हुए हैं। ये जो है मेरे पास हरमन नाइन नाइन वेराइटी एप्पल की वैरायटी है, जिसे मैंने गमले में लगाया था, आपके साथ वीडियो शेयर किया था। और ये देखिए अब इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई। थोड़ा गर्मी में कुछ प्लांट ही ऐसा हुआ था कि जो मैंने नए प्लांट लगाए थे थोड़ा सा उनको जले थे और हल्का सा देखिए, लेकिन फिर से इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी स्टार्ट हो गई है। देखिए थोड़ी गर्मी तेज़ होती है तो थोड़ा सर्वाइव करना कभी-कभी जो हम नया प्लांट लगाते हैं उन्हें मुश्किल होती है, वरना अक्सर जनरली प्लांट्स हैं अगर पुराने हो जाते हैं तो फिर वो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर को भी सहन कर पाते हैं। तो एप्पल का प्लांट भी आप इसमें अन्ना लगा सकते हैं, अन्ना वैरायटी है वो भी एप्पल की काफ़ी अच्छी है। ये जो हमारी वैरायटी है ये आप समर में यानी कि जो गर्मियों में फ्रूटिंग होती है वो वाली एप्पल की वैरायटी है। अच्छी वैरायटी का आप सिलेक्शन कीजिए तो आप जो है मैदानी इलाकों में भी हम अब जो है एप्पल से काफ़ी अच्छा फ्रूट ले सकते हैं। देखिए ये जो प्लांट है मेरे ग्राफ्टेड हैं, आपको ग्राफ्टेड Fruit plant ही लेने पड़ेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो मेरा है गवावा का प्लांट है और अर्का किरण वैरायटी है। गवावा के मेरे पास और भी पुराना प्लांट है। और देखिए ये भी इस तरीके से कंटेनर में लगा हुआ है, इसमें काफ़ी फ्लावरिंग हो चुकी है, बट मैंने मोस्टली सारी फ्लावरिंग जो है इसकी हटा दी थी क्योंकि प्लांट बहुत छोटा था उस समय, तो मैं इस पर फ्रूटिंग नहीं लेना चाहती थी। और ये देखिए अभी हालांकि एक फ्रूट इसमें लग गया है, अब इसे छोड़ देंगे, वरना जितने भी मैंने जब अगर आपका प्लांट छोटा होता है तो उस समय आप उसमें से फ्रूटिंग मत लीजिए, क्योंकि प्लांट को पहले अपनी ग्रोथ पूरी करने दीजिए, उसी के बाद एक साल बाद आप फल लीजिए। या देखिए जो अमरूद का प्लांट है बहुत ईजीली जो है गमले में ग्रो हो जाता है।
और ये फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है, ये ड्रैगन फ्रूट का प्लांट है और देखिए इसे मैंने जो है कटिंग से मंगाई थी और उससे रेडी किया था। देखिए काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ हो गई है। अब इसकी ग्रोथ और अच्छी हो जाएगी तभी इसमें जो है फ्रूटिंग स्टार्ट होती है, यानी कि फल लगने के लिए प्लांट को बहुत छोटी सी एक कटिंग इस तरीके से देखिए जब आप ऑनलाइन मंगाते हैं, लेकर आते हैं तो एक छोटी सी कटिंग आती है। उसके बाद देखिए इसकी ग्रोथ जो है काफ़ी अच्छी इसने कर ली है। ये देखिए इसके सभी वीडियोस मैंने शेयर किए हैं, इसे किस तरीके से लगाया जाता है, कैसे फर्टिलाइज़र का ध्यान रखा जाता है। तो ये इसका थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा प्लांट का। बहुत इजीली ग्रो हो जाता है, बहुत ज़्यादा वाटर रिक्वायरमेंट भी नहीं होती है, इतनी कोई डिजीज़ भी इसको नहीं लगती है। सिर्फ इतना ही है कि बस आपको इतना ही ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा इसमें अगर फंगस की ही प्रॉब्लम होती है, रूट रॉट हो जाता है, तो उसके लिए आप ओवर वाटरिंग से बचिए। और थोड़ा सा ड्रेनेज सिस्टम जो हमारी हमने सॉइल को जो रेडी किया है वो एकदम वेल ड्रेन होनी चाहिए। देखिए अभी बारिश होकर चुकी है तो जितने भी मैं Fruit plant आपके साथ शेयर कर रही हूँ, किसी भी pot में मेरे आपको यहाँ पानी नहीं मिलेगा। तो इस तरीके की सॉइल आपको रेडी करनी है कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा जो जितने भी Fruit plant लगे उनके किसी भी pot में आपके पानी नहीं रुके। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो मेरा प्लांट है एप्पल बेर का प्लांट है और इसकी मेरे पास दोनों वैरायटी है। ये तो मेरा काफ़ी पुराना है, यानी कि चार पाँच साल इस प्लांट को मेरे हो चुके हैं। और ये देखिए इसकी ग्रोथ जो है काफ़ी बहुत ज़्यादा, इसे मैं कहूँ इतनी ज़्यादा ग्रोथ इसकी चलती रहती है कि इसे थोड़ा सा संभालना ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि देखिए टेरेस पर जगह बहुत कम होती है तो ये बहुत ही ज़्यादा इसकी ग्रोथ होती है। तो इसलिए इस प्लांट को अगर आप लगा रहे हैं तो एक बिग कंटेनर का ही सिलेक्शन करें, छोटे कंटेनर में इसे बिल्कुल भी ना लगाएँ। लेकिन ये एक ऐसा प्लांट है, बहुत हार्डी प्लांट है और बहुत जल्दी जो है इसमें फल आने स्टार्ट हो जाते हैं, यानी कि आप अभी भी लगाएंगे तो मे बी अगस्त सितंबर में इसमें आपके फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाए, बट आपको ग्राफ्टेड Fruit plant ही लेना होगा। देखिए फ्रेंड्स, ये जो मेरा नेक्स्ट प्लांट है चीकू का प्लांट है और देखिए इसमें बर्ड्स बनना स्टार्ट हो गई है। तो ये भी एक प्लांट है, अच्छी वैरायटी लेकिन आप लीजिए, क्योंकि अक्सर मैंने देखा है कि इसमें फूल तो आते हैं बट फ्रूट्स नहीं बन पाते हैं। तो थोड़ा सा एक चीज़ ये भी है कि चीकू का जो प्लांट है अगर आपने लाकर लगाया है तो थोड़ा सा स्लो ग्रोइंग प्लांट हो तो थोड़ा सा चीकू के प्लांट को आपको उसके साथ थोड़ा सा पेशेंस जिसे मैं कह सकती हूँ रखना पड़ेगा। और इसकी थोड़ी सी अच्छा सनलाइट इसे प्रोवाइड कराइए, क्योंकि ये एक सन लविंग प्लांट है। और साथ ही साथ इसमें एक, अगर आप इसकी काली पत्ती वैरायटी लेते हैं, चीकू की बहुत अच्छी अच्छी वैरायटीज़ आती हैं, मैं वीडियो इस पर जल्द शेयर करूंगी कि कौन सी वैरायटी है जो आप इस पर लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो है प्लांट गमले के लिए अच्छा है, गमले में इसमें अच्छे से फ्रूट लग जाते हैं, बहुत हार्डी प्लांट है। अब कंटेनर वही मैं कह रही हूँ कि देखिए इस तरीके से सभी टेरेस गार्डनिंग है तो सभी मेरे प्लांट्स जो है कंटेनर में लगे हुए हैं। और फ्रेंड्स, ये जो है मेरा दूसरा एप्पल बेर का प्लांट है और ये जो मेरी है जो कश्मीरी एप्पल बेर होता है वो वाली वैरायटी है। और इसकी भी देखिए मैंने ये तो काफ़ी लगाए हुए भी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है और इसमें फ्लावरिंग हो चुकी थी, बट मैंने इसकी अच्छे से प्रूनिंग कर दी है। मैंने वीडियो शेयर की है कि देखिए एप्पल प्लांट पे जो बेर का प्लांट है उस समय इस पर अब जो है फ्लावरिंग का टाइम आने वाला है तो एप्पल बेर के प्लांट को किस तरीके से रेडी किया है मैंने, किस तरीके से उसमें फर्टिलाइज़र ऐड किए कौन कौन से मैंने स्प्रे किए हैं, उन सब आप वीडियोज़ को आप देख सकते हैं ताकि आप मैक्सिमम जो फ्रूटिंग है अपने प्लांट पर ले पाएँ। और फ्रेंड्स, ये जो है मेरा बेलपत्र का प्लांट है। देखिए, फ्रूटिंग के पर्पज़ से अगर आपको लेना है तो इस समय आप इसकी कहीं से एयर लेयरिंग कर लीजिए या ग्राफ्टेड प्लांट जो आते हैं वो गमले में अगर आप लगाएंगे तो फ्रूट ले सकते हैं। बट मैंने देखिए इसे बीज से तैयार किया है, मुझे सिर्फ पूजा के पर्पज़ से जो इस प्लांट की ज़रूरत थी। तो आपको अगर फ्रूट चाहिए तो आप अच्छी वेराइटी, बहुत सारी इसकी पंच शिवानी, अपर्णा, बहुत वेराइटीज़ आती हैं जिन्हें आप ज़मीन में लगा सकते हैं और बहुत अच्छे से जो है इनसे फ्रूट ले सकते हैं। तो बेलपत्र का पौधा भी आप गमले में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट मेरा जो है बनाना का प्लांट है, इसे भी आप गमले में ग्रो कर सकते हैं। बट जी देखिए मोस्टली मैंने ये दो कुछ प्लांट ऐसे हैं जो अपने पूजा के पर्पज़ से ग्रो किए हुए हैं, पर अच्छी कुछ वेराइटीज़ आती हैं, जी नाइन वेराइटी है, उन्हें आप गमले में अगर आप लगाएंगे तो आपको काफ़ी अच्छे बनाना भी जो है गमले में मिल जाएंगे। देखिए अगर आपको गमले में केला चाहिए, फ्रूट्स चाहिए तो उसके लिए आप थोड़ा सा कंटेनर को जो है बिग रखें। ये देखिए करौंदे का मेरा प्लांट है और फ्रूट्स इसमें लगने लग गए हैं। ये मैंने बीज से ग्रो किया है और गमले में आप जो है करौंदे को बहुत आसानी से लगा सकते हैं, बहुत आसानी से लग सकता है। बीज से अगर आप इसे ग्रो करते हैं तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा, यानी कि तीन साल तक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, उसके बाद इस तरीके से फल लग जाते हैं। आंवले का प्लांट भी मेरे यहाँ पर देखिए लगा हुआ है, मैंने पूजा के पर्पज़ से लगाया, बट से ग्राफ्टेड प्लांट भी आता है। मैं भी इस बार सोच रही हूँ कि ग्राफ्टेड प्लांट जो है गमले में ज़रूर लगाऊंगी। बहुत छोटे से कंटेनर में लगा हुआ है। ये मेरे जो थोड़ा सा पूजा का सेक्शन है, तो आप गमले में आप आम इस समय देखिए आपको थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि शाम के जब टाइम होता है तो इसकी लीव्स थोड़ी बंद हो जाती है। तो इस Fruit plant को आप गमले में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। आप ग्राफ्टेड Fruit plant का सिलेक्शन कीजिए, तब आपको गमले में बहुत अच्छे इसमें आंवले में फल लग जाते हैं। और फ्रेंड्स ये जो मेरा अंजीर का प्लांट है, मैंने कटिंग से ग्रो किया था और देखिए काफ़ी इसकी अच्छी ग्रोथ हो गई है। आप इसे कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, उसमें भी जल्दी जो है फल आ जाते हैं। तो अंजीर का प्लांट, शहतूत का प्लांट और भी बहुत सारे मेरे पास अभी मैंने Fruit plant आपको नहीं दिखा, आलू बुखारे का प्लांट भी है, आड़ू भी है, उन्हें भी आप, मैंने अभी रिसेंटली उन प्लांट्स को लगाया है, तो वो भी आप गमले में ग्रो कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स वहाँ मेरा वो जामुन का प्लांट भी लगा हुआ है, उसे भी आप जो है गमले में लगा सकते हैं। ग्राफ्टेड Fruit plant है। जब भी आप गमले में Fruit plant का सिलेक्शन करें तो आप ग्राफ्टेड ही लें, तभी आपको एक से दो साल, देखिए कुछ Fruit plant तो मैंने जैसे अभी रिसेंटली शेयर किए थे, आप उन्हें लगाएंगे तो आठ से नौ महीने में भी रिजल्ट आपको मिल जाता है। कुछ Fruit plant ऐसे हैं जो एक से दो साल का भी टाइम ले सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपने जो Fruit plant ख़रीदा है उसकी एज कितनी है। तो जैसे जैसे Fruit plant, देखिए स्टार्टिंग में जब हम Fruit plant लगाते हैं तो उनकी जो फ्रूटिंग होती है मे भी थोड़ी कम हो सकती है, लेकिन जैसे जैसे आपके प्लांट की एज होती जाएगी, फ्रूटिंग की संख्या बढ़ती जाएगी। आप प्रॉपर तरीके से उन्हें फर्टिलाइज़र दीजिए, अच्छे से उनकी केयर कीजिए, सनलाइट प्रोवाइड कराइए, तो आप भी जो है गमले में बहुत अच्छे से जो है Fruit plant लगा सकते हैं। अगर वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.